अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action. बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक जो हमने पहले क्लोज़ किया था, हमने कहा था कि इस एक वीडियो में हम उसको डिस्कस करेंगे। Entrepreneurial Personality का फर्म के ग्रो करने से कितना गहरा ताल्लुक है। बज़ाहिर ये इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि जब भी कोई बिज़नेस शुरू किया जाता है तो वो इसी ख्याल, इसी विजन, इसी आइडिया के साथ किया जाता है कि वो ना सिर्फ सस्टेन करेगा बल्कि इन फ्यूचर वो ग्रो भी करेगा। लेकिन ग्रोथ के अंदर जो एंटरप्रेन्योर खुद है उसका एक बहुत बड़ा रोल होता है, उसकी पर्सनालिटी का, उसकी सोच का, उसके अंदाज़ का और उसकी जो एक पर्सनल फिलॉसफी है टुवर्ड्स डिफरेंट थिंग्स, बहुत अहम किरदार होता है। अच्छा, इन दोनों दर, के दरमियान में लिंक क्या है, इसको डिस्कस करने के लिए अगेन मेरे साथ हैं स्टूडियो में रिजवान। मैं और रिजवान ये कोर्स आपको एक साथ पढ़ा रहे हैं। Again Rizwan, thank you very much for joining me. कितना अहम सवाल है कि एक एंटरप्रेन्योर की पर्सनालिटी और उसके बिजनेस के ग्रोथ के डिसीजंस आपस में बहुत क्लोजली लिंक्ड होते हैं।
बहुत शुक्रिया नौरीन। अ, ये बहुत अहम मौजू है जिसके ऊपर हमें गुफ्तगू करनी है कि एक एंटरप्रेन्योर, उसकी पर्सनैलिटी और उसकी पर्सनैलिटी का लिंक आप एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं बिज़नेस की ग्रोथ के हवाले से। देखिए, फंडामेंटल चीज़ ये है कि जो एंटरप्रेन्योर है उसको हम ये कहते हैं कि वो क्रिएटर भी होता है, creator of the very venture, जो असल में जब मार्ज़ वजूद में आता है तो उसकी निस्बत से वो एंटरप्रेन्योर कहलाता है।
बिल्कुल।
एक बात हमें हमेशा याद रखनी चाहिए, वो ये कि जो क्रिएशन होती है वो क्रिएटर की रिफ्लेक्शन से बाहर नहीं जा सकती।
बिल्कुल ऐसा ही है।
असल में जो एंटरप्रेन्योर का एंटरप्रेन्योरियल वेंचर है वो बेसिकली उसकी ज़ात की रिफ्लेक्शन ही होती है। तो अगर आप ये कहें कि इन दोनों एंटरप्रेन्योर की पर्सनैलिटी और जो ग्रोथ है एक वेंचर की, उसका स्टाइल और उसकी पेस, उनके दरमियान कोई लिंक होता है, तो अगर आप मेरी ज़ाती राय पूछेंगे तो मैं कहूँगा कि हाँ, उनके दरमियान एक लिंक होता है।
बिल्कुल।
अच्छा,
अच्छा, मेरी ज़ाती राय ये है कि लिंक होता है और बहुत गहरा होता है, बिकॉज़ अगर आ, हम रिकॉल कर सकें रिजवान, जो हमने इससे पहले वीडियोस रिकॉर्ड करवाए हैं तो उसमें हमने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ाए हैं एंटरप्रेन्योर के और शेयर किया है कि एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर जो है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। तो ऑब्वियसली इसका मतलब ही यही है कि हम एक एंटरप्रेन्योर, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, हम उनकी कैरेक्टर्स के बारे में बात कर रहे हैं, उनकी पर्सनालिटी के बारे में बात कर रहे हैं, उनकी अप्रोचेस के बारे में बात कर रहे हैं, जिस तरह के वो रिस्क टेकर होते हैं, जिस तरह के वो बहुत अच्छे प्लानर्स होते हैं, जिस तरह के वो बहुत अच्छे।
जिसे कहते हैं उनका एक विजन होता है और उनके अंदर एक क्रिएटिविटी होती है और कुछ करने का शौक़ होता है। तो ये तमाम चीज़ें अगेन एक्चुअली में बात उसकी पर्सनालिटी की ही हो रही है ना, तो बहुत एक गहरा लिंक है। अच्छा, इसको हम यूँ देखते हैं कि रिजवान, पहले बात ये करते हैं कि एक एंटरप्रेन्योर, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, उसकी जो एक पर्सनल अप्रोच होती है टुवर्ड्स लाइफ, वो किस तरह रिफ्लेक्ट होती है उसके बिजनेस में?
देखिए नौरीन, आपने जो बात कही ना, इसको मैंने इसलिए कहा था कि अगर आप मेरी ज़ाती राय मालूम करेंगी तो मैं कहूँगा कि इन दोनों के दरमियान एक ताल्लुक़ होता है। आपने अपनी ज़्यादा शिद्दत के साथ अपनी राय दी और आपने कहा कि बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है।
गहरा ताल्लुक होता है।
लेकिन जब हम लिटरेचर पे निगाह डालते हैं तो लिटरेचर, चूँकि मैं पहले भी ये चीज़ गुजारिश कर चुका हूँ कि जो लिटरेचर होता है असल में वो जो कंटेम्प्रेरी प्रैक्टिसेस होती हैं या जो हिस्टोरिकल प्रैक्टिसेस होती हैं उनको रिफ्लेक्ट कर रहा होता है। जो लिटरेचर है इस मौजू के ऊपर, वो उसके अंदर हमें एक डिवाइड नज़र आती है।
अच्छा,
लिटरेचर हमें ये बताता है कि कहीं पर इस चीज़ का एविडेंस है कि जो Entrepreneurial Personality है वो बहुत ज़्यादा उसका इम्पैक्ट होता है, इन्फ्लुएंस होता है वेंचर की ग्रोथ, उसके ग्रोथ टाइप और उसकी ग्रोथ पेस के ऊपर। लेकिन इसके साथ साथ लिटरेचर हमें ये भी बताता है, कुछ लिटरेचर में लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज़ हैं जो यानी कि एक तवील दौरानिए पे की गई जो रिसर्च स्टडीज़ हैं, वो हमें ये बताती हैं कि एंटरप्रेन्योर की पर्सनैलिटी का उसकी फर्म की ग्रोथ की पेस और स्टाइल के साथ लिंक नहीं भी होता है। अच्छा, अब इसकी लॉजिक बड़ी दिलचस्प है। मैं सिर्फ आपके पहले सवाल की जो आपने प्रिसाइजली कर लिया है, वो सवाल ये कि जी देखिए, असल में एंटरप्रेन्योर की जो शख्सियत है इसकी कितनी रिफ्लेक्शन होती है बिज़नेस के ऊपर, ये नेचर ऑफ बिज़नेस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है।
ठीक,
वो वाले बिजनेसेस नौरीन जिसमें प्रोफेशनल इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा होती है एंटरप्रेन्योर की, वहाँ पर तो लिंक बहुत गहरा होता है। लेकिन जहाँ पर एंटरप्रेन्योर की एज अ प्रोफेशनल इन्वॉल्वमेंट उतनी ज़्यादा नहीं होती है, वहाँ ये लिंक गहरा नहीं होता है। उसकी रीज़न ये है कि आप जब बिज़नेस में आते हैं तो आपने अकाउंटिंग की डोमेन में ये पढ़ा होगा, the concept of separate entity.
बिल्कुल।
कुछ एंटरप्रेन्योर्स बहुत स्मार्ट होते हैं, वो अपने आप को इनिशियल डेज़ के बाद बिज़नेस के साथ इमोशनली डिटैच करने में कामयाब हो जाते हैं।
ठीक,
जब वो इमोशनली अपने आप को डिटैच कर लेते हैं तो वो बहुत ऑब्जेक्टिव फैसले करते हैं। फिर वो मेरिट पे ये देखते हैं कि उनके इस बिज़नेस को किस पेस के साथ ग्रो करना चाहिए और किस स्टाइल के साथ ग्रो करना चाहिए।
बिल्कुल।
और इसके मुकाबले में कुछ एंटरप्रेन्योर्स जो कि अपने आप को इमोशनली बहुत इन्वॉल्व रखते हैं वेंचर के अंदर, वो वो केस है जिसमें आपने कहा कि फिर उनके बिज़नेस की जो ग्रोथ है वो परफेक्ट रेप्लिका होगी उनकी अपनी पर्सनैलिटी।
यानी दोनों राय पाई जाती हैं।
पाई जाती है प्रैक्टिस में भी।
अच्छा, इसका मत हाँ, इसका मतलब ये है कि हम यूँ भी देख सकते हैं कि जो बिज़नेस शुरू होते हैं वो ट्रू रिफ्लेक्शन होते हैं, फिर स्लोली एंड ग्रेजुअली जब वो अ, अपने डिफरेंट ग्रोथ स्टेजेस पे जाना शुरू होते हैं और एक ऐसे पॉइंट पर आ जाते हैं कि जिसमें एक डिवाइड आ जाती है कि कंपनी की, जैसे हम कहते हैं हमेशा एक सेपरेट एंटिटी होती है और एक एंटरप्रेन्योर जिसने उसको शुरू किया उसकी सेपरेट एंटिटी होती है, तो उसमें ये वाली डिवाइड पाई जा सकती है कि पर्सनैलिटी जो है वो डिफरेंट हो। अच्छा, दूसरा जो एक अहम आ जाता है वो ये चीज़ आ जाती है जो हमने बात की थी कि जो एंटरप्रेन्योर है उसका अपने बिज़नेस को देखने का जो अंदाज़ है, because हमने देखा है कि बहुत से ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं, जैसे आपने पहले एग्जांपल दी थी कि उन्होंने अपने बिज़नेस के अंदाज़ को देखा है कि अगर हमारा बिज़नेस स्टैब्लिश हो गया, सस्टेन कर रहा है, मेरे डे टू डे एक्सपेंसेस निकल रहे हैं, रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, तो इट्स मोर देन इनफ, मेरे लिए इतना काफ़ी है। या फिर वो अपने बिज़नेस को देख रहे हैं कि मेरा एक बिज़नेस है और मुझे एक लेगेसी क्रिएट करनी है। I still remember Almas Haider साहब, who is the mentor of mine, उन्होंने भी ये कहा कि एक बिजनेसमैन होता है ना, उसकी अपने बिजनेस को इस नज़रिए से भी वो देखता है कि एक लेगेसी है जो वो क्रिएट कर रहा है। तो ये जो एंटरप्रेन्योरियल लेंस है looking at his or her own business, अब हम इस तरफ आते हैं, लिटरेचर्स के बारे में क्या कहता है?
देखिए नौरीन, आपने जो सवाल किया है इसके बारे में लिटरेचर में तीनों के लिए एविडेंस मौजूद है। लिटरेचर हमें ये बताता है कि जो entrepreneur because of their personality type तीनों तरह के होते हैं। वो जो कंप्लेसेंट होते हैं और वो कहते हैं कि बस वेंचर प्रॉफिटेबल हो गया है, अब उनका काम सिर्फ ये है कि उन्होंने इस प्रॉफिटेबिलिटी को सस्टेन करना है और वो उसको सस्टेन कर पाते हैं। दूसरे वो लोग जिनका मोटो ही होता है कि उन्होंने इसको एक्सपेंड करना है, तो वो एक्सपेंशनिस्ट जो होते हैं वो उसको एक्सपेंड करने में भी कामयाब हो जाते हैं। और वो जो कहते हैं नहीं हमने एक लेगेसी क्रिएट करनी है, उसके भी एविडेंस आपको मार्केट के अंदर मिल जाते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आपके जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो इनमें से किस टाइप के हैं। एक बात जो मैं आपको ख़ास तौर पे कहना चाहूँगा वो ये कि बाज़ औक़ात ये इंटेंशनली नहीं होता कि एंटरप्रेन्योर जो है वो इंटेंशनली इनमें से कोई ये काम कर रहा है, क्योंकि पर्सनैलिटी तो बहुत आपके लिए डीप रूटेड होती है। बाज़ औक़ात आप खुद भी उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे होते कि आप कैसे बिहेव कर रहे हैं।
ये ये भी ये भी एक बहुत अहम सवाल था जो आ रहा था मेरे जहन में ड्यूरिंग द डिस्कशन कि पर्सनालिटी भी तो इवॉल्व होती है over the period of time.
शायद पर्सनैलिटी मतलब इवॉल्व उस तरह से नहीं होती है। पर्सनैलिटी एक ख़ास आप कह लें कि उस बहस बिल्कुल और है, लेकिन आप जो एक पर्सनैलिटी ले लेते हैं ना, बस बाज़ औक़ात आप उसको ख़ुद भी एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे होते।
आप एक्ट कर रहे होते हैं तो दूसरे इवेल्युएट कर रहे होते हैं कि आप किस तरह एक्ट कर रहे हैं और आपकी पर्सनालिटी टाइप कौन सी है।
बिल्कुल, यानी इसका मतलब ये है कि अगेन ये मैंने इसलिए कहा था इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें आप जित जितने भी लोगों से बात करेंगे उनके एक्सपीरियंसेस बहुत मुख्तलिफ होंगे, उनकी राय मुख्तलिफ होगी, उनकी प्रैक्टिसेस मुख्तलिफ होंगी। लेकिन आपने वो जो बात की ना कि हमारे पास हर तरह की केस स्टडी मौजूद है, हमारे पास वो भी हैं जिन्होंने सस्टेन किया, हमारे पास वो भी हैं कि जो जो देख रहे थे कि इंडस्ट्री डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, लेकिन उन्होंने आ, सही वक्त पर फैसले नहीं किए और वो बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज थी और with the passage of time वो कंपनीज जो हैं वो आ, हमें नज़र आया कि वो इंडस्ट्री में से बाहर निकल गई। और हमने वो भी देखा कि जिसमें इन अभी तक वो सस्टेन कर रहे हैं। और I think कि एक अगर आ, हम अपने स्टूडेंट्स को रेफ़र भी करना चाहेंगे कि मुख्तलिफ स्टडीज़ भी अवेलेबल हैं ऑनलाइन उन ऑन्टरप्रनोर्स के बारे में या उन एंटरप्राइजेस के बारे में जिन्होंने अब सौ साल गुजार लिए हैं and still they are in the market, तो वो किस तरह एग्जिस्ट कर रहे हैं, क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं, किस फिलोसफी के तहत एग्जिस्ट कर रहे हैं, और उनकी जो थॉट थी, यानी कि जो उनके फाउंडर्स थे उनकी जो थॉट थी वो किस तरह आज भी उसमें पाई जाती हैं, उस फिलोसफी, उस उनकी जो विजन्स उसमें पाई जाती हैं। This is very interesting Rizwan, बहुत लंबी डिबेट है, लेकिन चलें एज एन ओरिएंटेशन ये आपने ज़रूर अपने आप को पहले एक्सप्लोर करना है कि आपकी पर्सनैलिटी किस तरह की है, क्या आप बिज़नेस कर रहे हैं उसके लिए एक्साइटेड हैं या नहीं हैं, कितनी को क्रिएटिविटी आपके अंदर है, कितना आप सस्टेन कर सकते हैं प्रेशर को, किस तरह के रिस्क ले सकते हैं। आपकी पर्सनैलिटी, चाहे आप मेल एंटरप्रेन्योर हो चाहे फीमेल एंटरप्रेन्योर हो, डे एंड के ऊपर आपके बिजनेस और बिजनेस ग्रोथ पे ज़रूर रिफ्लेक्ट होगी। इससे पहले मैं और रिजवान बात कर रहे थे कि जो एंटरप्रेन्योर की अपनी पर्सनैलिटी होती है जो कि नेचर और नर्चर से डेवलप होती है, उसका जो रिफ्लेक्शन होता है उसके बिजनेस में ज़रूर शो होता है। आ, हम इस बात को, इस टॉपिक को और आगे लेके जाते हैं। अपने स्टूडियोज़ में आज हमने बुलाया है इम्तियाज़ खालिद साहब को। इम्तियाज़ खालिद साहब जो हैं, he is educated as an economist, he is trained as banker, forty years का एक्सपीरियंस है अपने बिजनेस का और सीरियल एंटरप्रेन्योर है। ग्यारह कंपनीज शुरू कर चुके हैं। इन ग्यारह कंपनीज में से दो कंपनीज चाइना और, और दुबई में भी थी। uh, कुछ कंपनीज रिसेंटली ने सोल्ड आउट भी की हैं। uh, अपनी जो सबसे रीसेंट कंपनी है at the age of seventy sir ने स्टार्ट की है। और उसके अलावा ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट वो वाला एरिया जिसमें ये सबसे ज़्यादा आजकल काम कर रहे हैं, चाहे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एन जी ओज़ हैं या इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं। मेरे लिए सबसे अहम ख़ास बात यही है कि ये मेरे मेंटोर हैं, हम इनसे जितने भी सवाल करें हमारे लिए he is a great source of learning. So thank you very much sir for joining us in the studio. Sir again वही क्वेश्चन जिसकी हमने आपसे ट्रेनिंग भी ली थी, हमारी पर्सनालिटी एज एन एंटरप्रेन्योर और हमारा बिजनेस, इसके दरमियान में जो ताल्लुक है कितना गहरा होता है?
पहले तो मैं दिल मेरा चाह रहा है कि आपने मेरी उम्र बताई है तो मैं आपकी उम्र भी बता दूं।
<laughs> अच्छा,
<laughs> Entrepreneur specially small and medium organizations में uh, कहा यह जाता है और देखा भी गया है कि जो एंटरप्रेन्योर की का माइंडसेट और पर्सनालिटी होती है वो कंपनी उसकी रिफ्लेक्शन होती है। ख़ास तौर पे जब आप एज ए एंटरप्रेन्योर आप हायर करते हैं लोगों को और आप उनको मॉनिटर करते हैं, सुपरवाइज़ करते हैं एज ए एंटरप्रेन्योर, तो जो आपकी अपनी वैल्यूज़ है उस वैल्यूज़ के यार्ड स्टिक के ऊपर आप एम्प्लॉयीज़ को इवैल्यूएट कर रहे हो। तो वो एम्प्लॉयीज़ जो कि आपकी वैल्यूज़ को या अडॉप्ट कर लेते हैं या उनकी वैल्यूज़ और आपकी वैल्यूज़ मैच करती हैं, वो तो आपकी कंपनी में रह जाते हैं। तो अगर चार आपने हायर किए, दो रह गए, दो चले गए, जिनकी वैल्यूज़ आपसे डिफरेंट है। फिर दो हायर किए, उनमें से एक की वैल्यू आपसे मैच करती है, वो रह जाता है, जो जिसकी नहीं करती चले जाता है। सो ओवर टाइम आपके पास जो टीम आती है वो वही होती है जो या तो आपकी वैल्यूज़ को अडॉप्ट कर लेते हैं या आपकी वैल्यू उनकी वैल्यूज़ कॉमन होती हैं। इन अ क्रूड वे मैं अगर मिसाल दूं कि अगर एक हाजी साहब हैं जो कम तोलो, कम नापो, कम मिलावट करो, अगर वो इस किस्म का मेथडोलॉजी लेके चल रहे हैं कारोबार में, तो फिर उनके पास जो लोग आएंगे फिर वो हाजी साहब के साथ फ्रॉड करेंगे और हाजी साहब कंप्लेन करेंगे। तो उनसे पूछा, हाजी साहब से यही पूछा कि भाईजान जब आप ये ख़ुद ये कर रहे हैं तो आपके पास कौन से लोग हैं आपकी टीम के अंदर? आपकी टीम के अंदर वही लोग हैं जो जो पसंद करते हैं कम तोलो, मिलावट करो, चोरी करो। तो ला मुहाला उन्होंने कम तोलना भी है और चोरी भी करनी। और अगर कोई एंटरप्रेन्योर है जिसकी वैल्यू स्ट्रॉन्ग है, वो strong value strong नहीं इन द सेंस कि वो मिलावट नहीं करना चाहता, वो चोरी नहीं करना चाहता, वो ईमानदारी से काम करना चाहता है, तो फिर उसके पास एम्प्लॉयीज़ भी उसी किस्म के आएंगे। तो ला मुहाला रिफ्लेक्शन तो वो आ ही जाएगी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। एंटरप्रेन्योर ऑर्गेनाइजेशन को जाते जाके अगर आप मिलते हैं दो चार लोगों के साथ तो यू कैन सेफली असेस कि इसका जो ओनर है या ओनर है मेल और फीमेल, उसकी पर्सनालिटी माइंडसेट क्या है,
बिल्कुल
वो आपको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जाके पता चल जाता।
ठीक। अच्छा सर, इसमें जो अगेन वो हम बात कर रहे थे कि एक सोल प्रोप्राइटर या आपने बात की थी कि मिड साइज कंपनी, वो तो होता है रिफ्लेक्शन। कॉरपोरेट में अगर तो कोई, अगर हम बात करें सीनियर ऑफिशियल्स की या सीईओ की बात करते हैं, कॉरपोरेट में ये कितना सच है कॉरपोरेट की दुनिया में?
कॉर्पोरेट से मुराद हम ये अज्यूम अज्यूम कर रहे हैं कि large size multinational company maybe 200 years old, 250 years old, इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन, तो वहाँ पे तो सीईओ होता ही नहीं, क्योंकि हर कंट्री का जो सीईओ है वो ख़ुद एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का एक छोटा सा पार्ट होता है, या बड़ा पार्ट भी हो तो वो पार्ट है ऑफ अ लार्जर ऑर्गेनाइजेशन।
हम लार्ज साइज, जी जी, लार्ज enterprises IDs, ठीक, हम्म, ठीक,
तो जो सीईओज या डायरेक्टर्स टॉप पे बैठे होते हैं, पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हैं अगर डायरेक्टर कॉरपोरेट्स के, तो दे आर ओनली उनकी उनका जो डोमेन है वो पाकिस्तान है।
ठीक।
और पाकिस्तान का कल्चर थोड़ा बहुत इम्पैक्ट तो करता है ऑर्गेनाइजेशन, बट ड्रास्टिकली वो जो ऑर्गेनाइजेशन का ग्लोबल कल्चर वो उसको लेके चल रहे होते हैं।
ठीक।
इस इसीलिए आप जब किसी यंग लड़के या लड़की को देखते हैं कॉफ़ी शॉप में लंच ब्रेक पे बैठे हुए, तो you can safely assess कि ये किसी मल्टीनेशनल में काम कर रहा है, कैसे हो गया?
सही, बिल्कुल।
Because the way they talk, the way they dress, the way the topic they are discussion, all that that tells you कि ये किसी मल्टीनेशनल में। तो मल्टीनेशनल की बनती जो है ऑर्गेनाइजेशन इसलिए बनती है उनके सिस्टम्स एंड एस ओ पीज़ बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं, और जो स्ट्रॉन्ग होते हैं तो उसको फिर सी ई ओज़ या डायरेक्टर्स तोड़ नहीं सकते, वो इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं, वो दो ढाई सौ साल डेढ़ सौ साल में डेवलप हुए होते हैं।
ठीक, ठीक हो गया। सर, इसी टॉपिक का आखिरी सवाल, पर्सनालिटी इवॉल्व होती है over the period of time, और हमने भी आपसे ट्रेनिंग ली थी तो हमने भी बहुत से ऐसे स्किल्स सीखे जो कि हम कहीं ना कहीं थे तो ज़रूर, लेकिन हम उनसे वाकिफ़ नहीं थे। तो ये जो पर्सनालिटी, जैसे बिज़नेस आप शुरू करते हैं, आपकी बाज़ औक़ात एग्रेशन होता है, आप किसी की बात नहीं सुनते, स्लोली एंड ग्रेजुअली आप कस्टमर को सुनना शुरू कर देते हैं, क्लाइंट को सुनना शुरू कर देते हैं। तो इसके बारे में जानना चाह रही हूँ कि जो पर्सनैलिटी है इसका ताल्लुक बिहेवियरल ट्रेनिंग से होता है। In other words, behavioural training कितनी ज़रूरी है for the personality grooming of an entrepreneur?
अगर आपको याद हो जो आपको ट्रेनिंग हमने दी थी टेन डेज़ की, उसकी बिहेवियर चेंज की, वो बेसिकली एक एक रिसर्च के ऊपर बेस्ड है which was carried out in four continents spread over six years. और उस रिसर्च का थीसिस ये था कि एंटरप्रेन्योर जो सक्सेसफुल है all over the world, whether वो मेल है फीमेल है, जो भी जेंडर है, जो भी रिलीजन है, जो भी कल्चर है, वो सारे एक पर्टिकुलर तरीके से बिहेव करते हैं और उसके ऊपर ये सारी ट्रेनिंग बेस्ड है। और ये ट्रेनिंग हम एज you know Pakistan में करते रहे हैं over the last thirty years, जैसे जैसे टाइम मिलता रहा we been doing it, and इसका सक्सेस सक्सेस रेट बहुत हाई है। और इसकी जो थीसिस है वो ये है कि if you start behaving in a certain way, तो आपका जो पर्सनैलिटी कह लें, आपका माइंडसेट कह लें, आपका way of responding to stimulus कह लें, वो सारा जो है वो चेंज हो जाता है। और जिस तरह अगर आपकी थॉट चेंज होती है तो आपका बिहेवियर चेंज होता है, सिमिलरली अगर बिहेवियर चेंज होता है तो थॉट चेंज होती है। तो वो सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स के जो 67 बिहेवियर्स हैं उनके ऊपर बेस्ड है वो 10 बिहेवियर्स जिसका आप जिक्र कर रही हैं।
बिल्कुल।
एंड uh, वो बिहेवियर्स भी है कि ओवर टाइम uh, वो आपकी साइकी का, आपकी पर्सनालिटी का, आपके माइंडसेट का हिस्सा बन जाते हैं। एंड वो बिहेवियर्स आपको ये ग्रिट देते हैं, आपको पैशन देते हैं, आपको लेके जाते हैं एक डायरेक्शन के अंदर, आपको लोगों के साथ मिल के काम करने की, टीम बिल्डिंग, वो तकरीबन ओवरऑल बिजनेस के जितने प्रोसेस हैं,
तो उसमें पर्सुएशन भी थी, उसमें ये था कि इंफॉर्मेशन, हाँ, इंफॉर्मेशन तक एक्सेस आपका कितना, किस तरह, बिल्कुल डिसीजन मेकिंग, वो सारा।
नेटवर्किंग थी, उसमें इंफॉर्मेशन सीकिंग थी, इंडिपेंडेंस एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस, ये सारी चीज़ें उसके अंदर बिल्कुल। तो आ, बात यह है कि जो जो अगर मैं आपके सवाल पे जाऊँ तो definitely how you react in a particular situation based on your mindset and your thought process determines कि आप बिजनेस के अंदर कितने सक्सेसफुल होंगे, कितने नहीं होंगे। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस जो है वो एंटरप्रेन्योरियल बिहेवियर से बढ़ जाती है।
बिल्कुल सर। यानी इन शॉर्ट हम कंक्लूड ये कर सकते हैं आपके डिस्कशन में से कि पर्सनालिटी का रिफ्लेक्शन हमेशा नज़र आएगा बिज़नेस के अंदर, और जो लाइक माइंडेड लोग हैं वो आपकी टीम का हिस्सा बनते चले जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि हम उस माइंड सेट की ट्रेनिंग यानी मस्कुलर ट्रेनिंग की ज़रूरत है हमें बिल्कुल। और जैसे जैसे हम बिज़नेस को आगे लेके जाते हैं तो नए स्किल्स जो हैं वो सीखते चले जाएंगे, जिसकी वजह से हमें हेल्प होगा एक जिसे कहते हैं ना अच्छे डिसीजंस को लेने का।
हम्म।
See you in the next video.